दोस्तों आज की कहानी है माँ पापा आप दोनों के मरणोपरांत भी मैं आपको मुखाग्नि देने नहीं आऊँगा। दोस्तों कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर नया वीडियो। पता नहीं किस जमाने में जी रही हो तुम भाभी, जो बेटे बहू से उम्मीद लगाए बैठी हो। वो जमाना और था जब श्रवण कुमार अपने अंधे माता पिता के लिए हर कष्ट उठा लेता था। ये कल युग है जहाँ बच्चे अपने सुख के लिए माता पिता का त्याग कर देते। आप सोच रही हैं कि आपका अभय बेटा भैया के लिए अपना सुख छोड़कर यहाँ आएगा, शीला अपनी भाभी अनुजा से कहती हैं। अनुजा बोली, क्या मेरा उम्मीद लगाना गलत है? जिस बेटे के लिए उन्होंने अपने बुढ़ापे की जमा पूंजी, रिटायरमेंट के सारे पैसे खुशी खुशी उसे दे दिए, तब तो उन्होंने एक बार नहीं सोचा। आज इनकी ऐसी हालत है तो क्या बेटे से उम्मीद लगाना गलत है? शीला बोली, भाभी आप गलत नहीं हैं, पर आप ये कैसे सोच सकती हैं कि जो आपने अपने माता पिता सास ससुर के लिए किया और अपने बच्चों के लिए किया वही आपके बच्चे भी आपके लिए करेंगे। जरूरी नहीं कि हर बच्चे अपने माता पिता के जैसे ही हो। अनुजा बोली, एक बार जरूरत के वक्त जब देवर जी पैसे मांग रहे थे तो अभय ने देने मना कर रहा था। तूने कहा था मुझसे आज आप भैया के बुढ़ापे का पैसा बेटे को बिजनेस के लिए दे रही है। जब भी पैसे की जरूरत पड़ी है तब ये आपके पास आपका हाल चाल पूछने आता है। कल बेटा जब ऊंचाई पर पहुंच जाएगा तो यही आपको पलट कर देखने नहीं आएगा। अनुजा के पति सुनील बाबू सरकारी नौकरी करते थे। रिटायरमेंट के बाद बेटे की जरूरत पर उन्होंने अपने सारे पैसे उसे दे दिया। बेटे ने अपनी एक अलग दुनिया बसा ली। वक्त मिलता तो माता पिता का हाल चाल पूछता वरना झांकने तक नहीं आता था। इधर सुनील बाबू की उम्र हो चली थी। वो एक बीमारी से जूझ रहे थे जिसमें वह अपने याद करने की शक्ति खोते जा रहे थे और अकेली अनुजा सब कुछ संभाल रही थी। शीला बोली, भाभी छोटे भैया कौन से भले मानुस है। मैं तो आपको कहती थी थोड़ा बहुत हर किसी से मिला जुला कर चलना ही पड़ता है। कम से कम वो हाल चाल पूछने तो आते थे। लेकिन अभय की बातों में आकर आपने उनसे भी मन मुटाव कर लिया। अब देखो किस मुंह से उन्हें मदद के लिए बोलेंगे।
अनुजा बोली, शीला जी मैं क्या करूं, इनके भूलने की बीमारी ने मुझे अंदर से कमजोर कर दिया। सोचा था बेटे का साथ मिलेगा तो बुढ़ापा भी बड़ी आसानी से कट जाएगा। बहू के लक्षण तो पहले से ही खराब थे, पर बेटे ने तो बीच भंवर में हाथ से पत्रकार ही छीन ली तो बहू को क्या दोष दूं। शीला बोली, भाभी आप हिम्मत मत हारिए, अब आपको अपने हृदय को कठोर करना होगा। माँ की ममता आपने अभय को दिखा दी, अब उसे अपनी पत्नी का रूप दिखाइए और अपने पैसे उससे वापस मांगिए और भैया का सही तरीके से इलाज करवाइए। शीला का दामाद विवेक हाई कोर्ट में वकील था। उसके सुझाव पर अनुजा ने अपने बेटे अभय को एक नोटिस भेजा। बेटे ने फोन करके कहा, माँ आप कब से ये काम करने लगी, कोई माँ अपने बेटे को कोर्ट का नोटिस भेजती है। अनुजा बोली, तुमने मेरे पास कोई विकल्प ही नहीं छोड़ा। कोई बेटा अपने माँ बाप से दगाबाजी करता, पिता के बुढ़ापे की लाठी रख लेते हो और पलटकर माँ बाप को देखते नहीं हो। मैं तुमसे कोई उम्मीद नहीं रखती, बस हमारे पैसे वापस कर दो ताकि मैं तुम्हारे पिता का इलाज करवा सकूं। तुम्हारे पापा की बीमारी ठीक होने वाली नहीं है तो क्या उनका इलाज करवाना मैं बंद कर दे। मैं नहीं चाहती कि कोर्ट में एक माँ और बेटे का आमना सामना हो। बेहतर होगा तुम चुपचाप हमारे पैसे हमारे अकाउंट में वापस डाल दो। करीब पंद्रह दिन तक अनुजा इंतजार की पर अभय टस से मस नहीं हुआ। आखिरकार वकील ने दूसरा नोटिस भेजा और थाने से अभय को फोन गया। अभय ने मां को फोन किया और कहा, आप अगर रिश्ते खत्म ही करना चाहती हैं तो यहीं सही मैं पैसे वापस कर रहा हूँ, लेकिन एक बात याद रखिएगा, आज से हमारा और आपका कोई रिश्ता नहीं रहेगा। आप दोनों के मरणोपरांत भी मैं आपको मुखाग्नि देने नहीं आऊँगा। अनुजा बोली, इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है, जो जीते जी बेटा काम ना आया वह मरने के बाद मुखाग्नि दे या ना दे क्या फर्क पड़ता। तुम भी भूल जाना कि इस माँ ने तुम्हें जन्म दिया और किस पिता का तुम पर कर्ज है। बस रात में अगर चैन से नींद आए तो सो जाना, क्योंकि तुमने तो हमारी रातों की नींद और दिन का चैन दोनों ही छीन लिया। फिर भी माँ हूँ, यही दुआ करूँगी कि तुम चैन से सो सको।
दो चार रोज बाद अभय ने सारे पैसे अनुजा के अकाउंट में वापस डाल दिए। कुछ रोज बाद शीला आई तो बोली, भाभी एक बात बोलूंगी, आज मैं और मेरा दामाद आपकी मदद कर देते, कौन जानता कल को मुझ पर भी कोई विपत्ति आए और मैं मदद ना कर पाऊँ, तो आपको अपने आगे के जीवन के लिए कुछ कठोर कदम लेने ही होंगे। अनुजा बोली, आपने जितनी मदद की वही बहुत है। उसने एक संस्था के बारे में पता लगाया था तो शीला के दामाद को बुलवाकर उसकी पूरी जांच पड़ताल करवाई। अपने सारे पैसे उस संस्था में जमा करवाए जहाँ वृद्ध दंपतियों की सारी जिम्मेदारी उठाते। जब तक मनुष्य जीवित रहता उसके खाने पीने दवाइयों का खर्चा सब लोग वहीं देखते हैं। मरणोपरांत जो भी पैसे बचते हैं वह संस्था के हो जाते। अनुजा ने विवेक जी की सहायता से अपना घर बार बेचकर उस संस्था के बनाए गए नियम के अनुसार जितने भी पैसे जमा करते थे वो कर दिया और हमारा घर में रहने के लिए चली गई। वहाँ उन्हें बिल्कुल अकेलापन नहीं करता था क्योंकि उनके जैसे कई दंपति वहाँ रहते थे। घर जैसी सुविधा हर चीज़ की देख रेख और कोई तो था वहाँ जो सुबह शाम आकर पूछ जाता था कि आप सब कैसे। सुनील बाबू की बीमारी दिनों दिन बढ़ती जा रही थी। वह धीरे धीरे सभी रिश्तों को भूलने लगे थे। शुक्र था उनके दिमाग में अनुजा आज भी वैसे ही थी, भूले बिसरे। जब भी सुनील बाबू ये कहते अभी आया, अनुजा कहती अब वो नहीं आएगा हमारे जीवन में, बस मैं आपके लिए और आप मेरे लिए और एक उम्मीद की किरण है कि यूं ही हम मुस्कुराते हुए अपने बसे हुए सफर को तय करेंगे। अनुजा करती भी तो क्या करती, इस उम्र में भी उसने हिम्मत और उम्मीद का दामन नहीं छोड़ा। जिसके साथ सात फेरे लिए थे आखिर तक उसका साथ निभाया। जमाने के नए रंग और नए रिश्तों से उसका विश्वास भी उठ चुका था तो। वो भी अब जीना सीख चुकी थी। समय बीतता गया, कौन या कितने दिन साथ निभाता, एक दिन तो हर कोई छोड़कर अपने सफर पर निकल जाता है। अगर आज के जमाने में बच्चे भी माता पिता के साथ दगाबाजी करते हैं तो माता पिता को अपने लिए अपने भविष्य के लिए सोचने का समय आ गया। उन्हें कुछ कठोर निर्णय लेने होंगे ताकि कभी वह मजबूर और लाचार ना हो।